हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Srishti Study Point में। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और आज हम अपनी पढ़ने पढ़ाने की श्रृंखला को आगे बढ़ाते हैं फिर से, और आज हम पढ़ेंगे माह अप्रैल के महत्वपूर्ण दिवस। इससे पहले भी मैं अपनी वीडियो चैनल पर अपलोड कर कर चुकी हूँ, जो कि मार्च माह के जो महत्वपूर्ण दिवस हैं उनके बारे में आप जाकर देख सकते हैं। और उस वीडियो में इतनी अच्छी ट्रिक बताई गई है कि निश्चित रूप से अगर आप वीडियो को एक या दो बार देख लेंगे तो आपको आसानी से महत्वपूर्ण दिवस मार्च के याद हो जाएंगे। और जिनने देखी है वीडियो उन्हें याद भी हो गए होंगे। उसी को आगे बढ़ाते हैं, उसी श्रृंखला को। और फिर उस अब हम आज देखेंगे अप्रैल माह के। और इतनी अच्छी ट्रिक के साथ आपको आ, मैं ये अप्रैल माह के दिवस याद कराऊंगी कि वीडियो देखते ही देखते आपको याद हो जाएंगे। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं माह अप्रैल के महत्वपूर्ण दिवस। जैसा कि आपको इस वीडियो में इस पे जो पेज है इस पे दिख भी रहा है, लिखा हुआ है, तो इसमें मैं शुरू करती हूँ। सबसे पहले फर्स्ट अप्रैल, ये तो हम बहुत छोटे से जानते हुए आ रहे हैं, जब हम छोटे थे तब भी, कि फर्स्ट अप्रैल को बोलते थे, जैसे इसको आप अदरवाइज मत लीजिएगा, जैसे बोलते थे फर्स्ट अप्रैल चूतिया करके ना, तो ये चीज़ थी। तो फर्स्ट अप्रैल फूल उसको बोलते हैं, अप्रैल फूल दिवस या मूर्ख दिवस, कि किसी को कुछ प्रैंक करके आप झूठ बोल के उसको मूर्ख बना दें और फिर फर्स्ट अप्रैल को सेलिब्रेट करें। ये खुशी का दिन है, अगर आप इसे लाइटली लेंगे तो आप इस फर्स्ट अप्रैल को बहुत अच्छे से मनाएंगे। और अभी अप्रैल निकल के भी गया है, फर्स्ट अप्रैल तो आपने मनाया भी होगा। बस ये है कि जो प्रैंक कर रहा है या जिसके साथ हम प्रैंक कर रहे हैं, दोनों ही अच्छे स्वभाव के होने चाहिए, नहीं तो बहुत सारे लोग नाराज़ भी हो जाते हैं। और जब हम अपना अगर प्रैंक कर रहे हैं तो प्रैंक को हम बहुत अच्छे से कर रहे हैं, यानी कि हम बहुत अच्छे से अभिनय कर पा रहे हैं, है ना। सामने अभिनय करके ही तो हम किसी को अगर मूर्ख बनाओ बनाना होगा तो अच्छे से अभिनय करेंगे, जब उसके सामने लगेगा उसे अरे ये तो सच बोल रहा है, ऐसा होना चाहिए, तो वो आपके साथ आएगा, आपकी बात को सुनेगा, तो आप कहोगे अरे मैं तो अप्रैल फूल बना रहा था। तो फिर तुरंत उसके बाद आ जाते हैं, ये मैं इसलिए बताई, मैंने इसलिए बताया क्योंकि एक अप्रैल के बाद तुरंत तीन अप्रैल को आ जाइएगा हिंदी रंगमंच दिवस, यानी कि जो अच्छे से अभिनय कर लेगा वही अप्रैल फूल बना पाएगा एक अप्रैल को। और अच्छे से अभिनय कौन कर पाएगा, तीन अप्रैल को वो करके दिखा पाएगा कि अरे भाई ये तो बहुत अच्छा सा अभिनय करता है, तो इसे चलो रंगमंच पे लाया जाए तीन अप्रैल को, है ना। तो हिंदी रंगमंच दिवस तीन अप्रैल को हो गया। और जब हम रंगमंच करेंगे यानी कि रंगमंच दिवस को मनाएंगे, खुश होंगे। और अगर हम कलाकार हैं तो खुशियां बांटता है कलाकार, तो वो स्वस्थ भी रहता है। तो इसके तुरंत बाद आप सात अप्रैल को आ जाइए विश्व स्वास्थ्य दिवस।
है ना। तीनों बातें जुड़ गई कि अप्रैल फूल बनाएंगे तो आपको अभिनय करना होगा, तो अब अभिनय करने के लिए कब टाइम मिलेगा, उसके तुरंत बाद तीन अप्रैल को। और जब आप अभिनय करेंगे तो अभिनय करने वाला खुशियाँ बांटता है तो वो स्वस्थ रहता है, जब वो खुशियाँ बांटता है तो इसलिए स्वास्थ्य दिवस हो गया सात अप्रैल को। तो एक, तीन, सात अप्रैल तीनों बता दिए मैंने। उसके बाद जब वो स्वस्थ रहेगा तो उसके बाद दस अप्रैल को आ जाइए आप विश्व होम्योपैथी दिवस। जब वो स्वस्थ रहेगा तो उसे किसी भी तरह की दवा की ज़रूरत नहीं होगी, इवन होम्योपैथी दवा की भी नहीं। और अगर आप ऐसे भी इसे याद कर सकते हैं कि होम्योपैथी की जो गोली होती हैं, जो हमें टैबलेट मिलती हैं, छोटी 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 गोली होती हैं, वो बहुत ज़्यादा होती हैं, एक दो तीन नहीं, दस से भी ज़्यादा। तो दस अप्रैल को आप ऐसे याद कर सकते हैं विश्व होम्योपैथी दिवस, है ना। अप्रैल में आके आप ऐसे करके रट लग सकते हैं कि। और उसके साथ साथ एक और है यहाँ पे, तीन अप्रैल को आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, तीन ये लिखा हुआ है और हिंदी में देखिए तीन ह न द, तीन अक्षर आ रहे हैं, तो आप ऐसे याद कर लीजिए तीन अप्रैल है, यानी कि हिंदी से कुछ संबंधित है तो हम याद कर लेंगे। अरे उससे पहले एक अप्रैल को वो था मूर्ख दिवस, तो इसका मतलब उसने अभिनय किया, तो रंगमंच से संबंधित, तो हिंदी रंगमंच दिवस, ऐसे करके आप याद कर सकते हैं। इसके बाद तेरह अप्रैल को तो बहुत महत्वपूर्ण है और सबको याद भी होगा मेरे ख्याल से, क्योंकि ये तो बहुत इम्पोर्टेंट दिवस भी है हम लोगों के लिए याद करने के लिए, जलियांवाला बाग दिवस, है ना। तो ये तेरह अप्रैल को हो गया। फिर तुरंत ही चौदह अप्रैल को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती, ये हम लोग नहीं भूल सकते क्योंकि अंबेडकर जी का बहुत बड़ा योगदान रहा है हमारे जो संविधान के निर्माण में, है ना। तो इसलिए चौदह अप्रैल को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती। और आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं कि ये मतलब हर साल जो है सरकार इसको जो सार्वजनिक अवकाश के रूप में घोषित करती है इस दिन को। इसके बाद इक्कीस अप्रैल को आ जाइए, तुरंत आप यहाँ पे एक और चीज़ देख लीजिए, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस, ये चारों डेट आप एक दिन याद कर लीजिएगा। इक्कीस अप्रैल, बाईस अप्रैल, तेईस अप्रैल, चौबीस अप्रैल, लगातार चार दिन बहुत इंपॉर्टेंट दिवस है और चारों का आप रट लीजिए। इक्कीस अप्रैल को भारतीय सिविल सेवा दिवस। सिविल सेवा जो हम लोग ये परीक्षाएं देते हैं I S P C S से रिलेटेड जो होती है, पी सी एस से रिलेटेड, तो ये जो परीक्षाएं देते हैं तो ये सिविल सेवा, इससे आप ऐसे रट सकते हैं कि इक्कीस इक्कीस लिखा है तो इसका मतलब क्या है, मुझे सेकंड पोजीशन नहीं फर्स्ट पोजीशन लानी है, मुझे सेकंड पोजीशन नहीं लानी है, कौन सी लानी है, फर्स्ट पोजीशन, यानी कि सेकंड फर्स्ट, यानी कि इक्कीस हो गया। इक्कीस अप्रैल को भारतीय सिविल सेवा दिवस। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस, ये मैंने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से बताया है आप लोगों को, खूब अच्छा सा एक चैनल बनाकर उसे आप देख लीजिएगा कि कितनी अच्छी सी बताया पृथ्वी दिवस। और तुरंत ही तेईस अप्रैल को विश्व पुस्तक कॉपीराइट दिवस की किसी ने कोई पुस्तक लिखी है तो उसका कॉपीराइट की ये मैंने ही लिखी है, इसका कोई कंटेंट ना ले ले, तो इसलिए कॉपीराइट का वो होती है प्रोसेस। तो तेईस अप्रैल को विश्व पुस्तक और कॉपीराइट दिवस और चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। ये जब पॉलिटी आप अगर पढ़ेंगे चौबीस अप्रैल का तो आपको पता चल जाएगा कि चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस क्यों मनाया जाता है। तो ये ये हो गए अप्रैल माह के। एक बार फिर से आप लोगों को मैं बता देती हूँ। देखिए, एक अप्रैल को अप्रैल फूल दिवस, और जब हम अप्रैल फूल दिवस के लिए हम किसी को अगर मूर्ख बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अभिनय करना होगा। तो तुरंत ही इसके बाद तीन अप्रैल याद कर लीजिए, मतलब दो तारीख को छोड़ दीजिए, तीन अप्रैल को हिंदी रंगमंच दिवस। हिंदी में तीन अक्षर होते हैं तो ये तीन अप्रैल ऐसे भी याद कर सकते हैं। जब हम रंगमंच पे अभिनय करते हैं तो खुश रहते हैं तो स्वस्थ रहेंगे। सात अप्रैल आ गया इसमें, सात सात, सात से स्वास्थ्य, सात से सात हो गया। ऐसे भी आप याद कर लो कि अप्रैल में ही होता है, कौन सी अप्रैल को स्वस्थ है, सात से शुरू हो रहा है, यानी कि वो भी सात से हुआ तो सात हो गया। फिर तुरंत ही दस अप्रैल को हो गया, जब हम स्वस्थ रहेंगे तो आ, हमें कोई भी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इवन होम्योपैथी की दवा की भी नहीं। ऐसे आप दस अप्रैल को याद कर सकते हैं। दूसरा होम ये याद कर लेंगे स्वास्थ्य दिवस के बाद तुरंत होम्योपैथी दिवस है। फिर ये आपको डेट का कन्फ्यूज़न क्या है तो डेट में आप ऐसे कर सकते हैं कि अरे होम्योपैथी में बहुत सारी गोली मिलती है, दो तीन नहीं दस दस लगभग दस दस से भी ज़्यादा मिलती हैं, आप केवल याद करने को कर सकते हैं। उसका तेरह अप्रैल का जलियांवाला बाग दिवस, ये किसी को याद करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि ये सबको पता होगा। चौदह अप्रैल का डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती, ये भी याद होगी। फिर इक्कीस अप्रैल का मैंने बता ही दिया भारतीय सिविल सेवा, यानी कि मुझे दूसरी पोजीशन नहीं पहली पोजीशन चाहिए तो इक्कीस हो गया ये। बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मैं बता चुकी हूँ पहले ही। तेईस अप्रैल और चौबीस अप्रैल आप याद कर लीजिएगा। तेईस तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन चौबीस अप्रैल बहुत इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस। जो लोग ये पंचायती विभाग में ये जॉब के लिए वैकेंसी जब आती हैं तो उसमें इस टाइप के क्वेश्चन आ सकते हैं। तो आशा करती हूँ दोस्तों आपको अप्रैल माह के महत्वपूर्ण दिवस ज़रूर समझ में आए होंगे और और जो महत्वपूर्ण दिवस होते हैं इनमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, तो इसलिए सारे पूरे जनवरी से लेकर दिसंबर तक के महत्वपूर्ण दिवस को याद कर लीजिएगा। और अब मैं अपनी अगली वीडियो में जो है मई के बताऊंगी आपको महत्वपूर्ण दिवस, और मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।